तो गंदगी का ढेर जगह जगह लगा हुआ है। जो भी खाली प्लॉट पड़े हैं उनमें गंदगी भरी हुई है। सफाई व्यवस्था की ये स्थिति है, जो नगर पालिका के से आदमी आते हैं वो दस दिन में एक बार आते हैं, एक गली की सफाई करते हैं और उसके बाद उस कूड़े को भी यहीं छोड़ जाते हैं और घर से कूड़ा तो लेने कोई आता ही नहीं।
कूड़े के डब्बे रखे हैं यहाँ।
कूड़े के डब्बे भी यहाँ रखे हुए नहीं है, हम वहाँ इसकी एप्लीकेशन भी दे चुके कई बार। कोई।
में हम लोगों ने अभी 40 वार्डों में डोर टू डोर कलेक्शन के लिए हम लोगों ने अपनी टीमें लगा रखी हैं, 20 गाड़ियां लगा दी हैं। तो वो घर घर जा रहे हैं और लोगों को सीटी बजा करके लोगों को एक टाइम फिक्स कर रखा है, उस टाइम पर वहाँ से हम लोग कलेक्शन कर रहे हैं और उनसे यूज़र चार्जेस भी हम लोग ले रहे हैं। और टाइम लगेगा, बस ये है कि हम लोग पूरे सत्तर वार्ड में ये हम नवंबर और दिसंबर में ये कर लेंगे। पूरे सत्तर वार्ड में डोर टू डोर कलेक्शन होगा, जिससे एक बहुत बड़ी समस्या। और सभी दुकानदारों से हमने अपील की है कि वो अपने यहाँ डस्टबिन रखें, हर घर में डस्टबिन होगी और जितने भी हमारे कूड़ा घर हैं उनको भी हम लोग विलोपित करने का काम कर रहे हैं। और जल्द ही आने वाले समय में शहर में गंदगी दिखनी नहीं चाहिए, ये हम लोगों का लक्ष्य है। और जितने हमारे सफाई नायक हैं, सफाई इंस्पेक्टर हैं, उन सबको हम लोगों ने बहुत कड़ी चेतावनी दी है कि अगर कहीं पर भी कूड़े का ढेर दिखा तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसके।
एक और जहां स्वच्छता को लेकर प्रदेश सरकारें लोगों को जागरूक करती नजर आ रही हैं, तो वहीं सहारनपुर नगर निगम में लगे ये गंदगियों के ढेर नगर निगम को मुंह चिढ़ा रहे हैं। अधिकारियों का कहना है ऐसे कर्मियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। रामकुमार पुंडीर, ईटीवी, सहारनपुर।